हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज जो पार्ट मैं पढ़ाने वाला हूँ क्लास, वो लास्ट पार्ट है फाइनेंशियल मार्केट का, और इस पार्ट के अंदर हम पढ़ने वाले हैं SEBI, security exchange board of India. 100% surety के साथ कह रहा हूं कि Term 2 में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आज की ये वीडियो अगर आपने देख ली तो मे बी इस चैप्टर से आपके इस पर्टिकुलर टॉपिक से ही एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आ जाए और आपका जो भी आपने कुछ और पढ़ा हुआ है उसमें कोई कमजोरी है उसकी बात ही ना उठे, क्योंकि इस टॉपिक से ही क्वेश्चन कवर हो जाएगा आपका। और वो है security exchange board of India के फंक्शंस। और आप पूछ लेना किसी भी टीचर से अपने कि ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है। चलो बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सेबी, जिस तरीके से कमर्शियल बैंक को रेगुलेट करने के लिए सेंट्रल बैंक है, उसी तरीके से स्टॉक एक्सचेंज को रेगुलेट करने के लिए सेबी है। Security exchange board of India एक वॉच डॉग की तरह काम करता है। जैसे घर का वॉच डॉग होता है ना, जो घर पे किसी भी तरह की आंच नहीं आने देता, कोई चोरी नहीं होने देता, कोई फ्रॉड नहीं होने देता है, वो ध्यान रखता है गेट के बाहर खड़े होके। उसी तरीके से ही security exchange board of India जो है वो भी क्या है क्लास, वो भी स्टॉक एक्सचेंज यानी कि पूरा का पूरा स्टॉक मार्केट का एक वॉच डॉग की तरह एक्ट करता है और रेगुलेटर है ये। कहीं भी कोई फ्रॉडगिरी ना हो, कहीं भी कुछ मैल प्रैक्टिसेस ना हो, मैनिपुलेशन ना हो, जिससे शेयर्स होल्डर्स के या डिबेंचर होल्डर के इंटरेस्ट को कोई नुकसान पहुंचे, इस बात का ध्यान रखने के लिए सेबी है। सेबी की स्टैब्लिशमेंट हुई क्लास ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल 1988 में। किस लिए? To protect the interest of the investors. तो इन्वेस्टर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, जिस तरीके से कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट हम पढ़ेंगे जो हमारा अगला चैप्टर होगा, उसके अंदर हम बात करते हैं इंटरेस्ट ऑफ कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करने के लिए, इसमें हम बात करेंगे इंटरेस्ट ऑफ इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए। सेबी जो है वो रेगुलेटर है, किसके? स्टॉक एक्सचेंज का रेगुलेटर है, यानी कि स्टॉक एक्सचेंज को कंट्रोल करता है और रेगुलेट करता है कि कोई भी इसके अंदर मैनिपुलेशन फ्रॉड। बात समझ class, I hope class SEBI का मतलब समझिए क्या है ये। सेबी को क्यों बनाया गया? The overall objective of SEBI was to protect the interest of investors. Investors के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए सेबी को बनाया गया, and to promote the development of stock exchange, even stock exchange को डेवलप करने के लिए। देखो जो स्टॉक एक्सचेंज पहले था ना, आज से 20-25 साल पहले, वो आज नहीं है। आज स्टॉक एक्सचेंज में काफी इंप्रूवमेंट आ गया, लाइक ऑनलाइन ट्रेडिंग हो रही है, ऑनलाइन चीजों को खरीद सकते हो, हैसल फ्री पेमेंट है, फ्रॉड भी बहुत कम है, ब्रोकर्स भी बहुत कम फायदा उठाते हैं डीम्यूचुअलाइजेशन की वजह से। तो स्टॉक मार्केट को रेगुलेट करना, स्टॉक मार्केट को एक तरीके से क्या कर सकते हैं, डेवलप करना, इन्वेस्टर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना, ये सारे के सारे फंक्शंस हैं क्लास सेबी के। तो मतलब सेबी का ऑब्जेक्टिव है, इसलिए सेबी बनाया गया। तो ऑब्जेक्टिव क्या क्या है? To regulate the activity of stock exchange. Stock exchange की जितनी भी एक्टिविटी हो रही है, बहुत सारी फ्रॉडलेंट एक्टिविटी है, आपने हर्षद मेहता स्कैम देखा होगा, है ना, नहीं देखा तो जरूर देखना क्लास, वो मूवी आपको बहुत सारी नॉलेज वो दे देगा मूवी, ठीक है।
To protect the right of investors, investors के राइट को प्रोटेक्ट करना and ensure the safety to their investment, कि जो उन्होंने मेहनत की कमाई शेयर बाजार में लगाया है, स्टॉक मार्केट में लगाया है, वो वेस्ट नहीं जाना चाहिए। अगर वो वेस्ट चला गया तो लोगों का भरोसा उठ जाएगा स्टॉक मार्केट से। और स्टॉक मार्केट मैंने कहा था ना, इकोनॉमिक बैरोमीटर है, किसी भी कंट्री की एक तरीके से ये मिरर है, इकोनॉमिक मिरर, जहां देख के क्लास हम कंट्री के बारे में पता लगा सकते हैं। तो किसी भी कंट्री का स्टॉक एक्सचेंज अगर बिगड़ गया, लोगों का भरोसा उठ गया, तो वो कंट्री तबाह हो जाएगा, किसी काम का नहीं रहेगा फिर वो। तो इसीलिए सेबी की जिम्मेदारी है, सेबी को बनाया इस ऑब्जेक्टिव से था कि स्टॉक मार्केट में मार्केट को रेगुलेट किया जा सके और इन्वेस्टर्स जितने भी हैं ना उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जा सके। अगर मैं इन्वेस्ट कर रहा हूं तो मेरे साथ कोई फ्रॉड नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर हाँ नॉर्मल कोर्स ऑफ एक्शन में प्राइस अप एंड डाउन होते हैं ठीक है, लेकिन कोई भी मैनिपुलेशन से प्राइस अप एंड डाउन नहीं होने चाहिए, right. To prevent the fraudulent activity in stock market, stock market में जितनी भी फ्रॉडलेंट एक्टिविटी होती है उसको रोकने का काम जो है वो किसका है क्लास? सेबी का, security exchange board of India का। And to regulate the development code of conduct, code of conduct मतलब आपको काम किस तरीके से करना है, एक प्रॉपर कोड दिया जाएगा, आपको उसी तरीके से बिहेव करना है, उसी तरीके से काम करना है। कोड ऑफ कंडक्ट किसको दिया जाता है क्लास? इंटरमीडियरीज को, ब्रोकर्स को, अंडरराइटर्स को, कि अगर आप ब्रोकर हो, आप अंडरराइटर्स हो, आप मिडिल मैन हो, तो आपको काम किस तरीके से करना है, किस तरीके से बिहेव करना है, अपनी मर्जी से कोई काम नहीं करना। ब्रोकर का रजिस्ट्रेशन भी सेबी कराता है, सब ब्रोकर, ब्रोकर का भी ब्रोकर होता है, उसका रजिस्ट्रेशन भी सेबी कराता है। तो मतलब पूरी तरीके से कोशिश की जाती है कि इन्वेस्टर्स की इन्वेस्टमेंट की सेफ्टी हो। जिस माइंडसेट माइंडसेट से इन्वेस्टर इन्वेस्ट कर रहा है क्लास, उस पर कोई आंच नहीं आनी चाहिए, इन्वेस्टर्स के साथ फ्रॉड नहीं होना चाहिए। हाँ, नॉर्मल कोर्स में प्राइस डाउन हो रहा है, अप, अप, अभी मार्केट डाउन हो रहा है, वो डाउन हो रहा है ठीक है, लेकिन कोई मैनिपुलेशन जो है वो नहीं होना चाहिए। ये सेबी को बनाने का मेन ऑब्जेक्टिव था, ठीक है। डियर लर्नर्स, आई होप अपनी प्रिपरेशन आप बहुत अच्छे से कर रहे हो। अनअकैडमी आपके लिए एक बहुत रिपब्लिक डे स्पेशल बहुत ही अच्छा ऑफर लेके आया है और शायद ही दोबारा कभी ये आपको ऑफर देखने को मिले। और इस ऑफर में अनअकैडमी पे अगर आप कोई भी वन ईयर या उससे ज़्यादा का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो छः महीने का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन मिलेगा बिल्कुल फ्री। अगर क्लास, कोई क्लास इलेवेंथ में है वो आराम से एक साल का सब्सक्रिप्शन प्लस सिक्स मंथ का, या आप क्लास किसी भी क्लास में हो, आप किसी भी चीज़ के लिए सर्च कर रहे हो अगर आप, तो एक साल का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो छह महीने का एक्सटेंशन मिल जाएगा। 25 जनवरी से 27 जनवरी तक ही ऑफर वैलिड है। मेरा कूपन कोड यूज करना मत भूलना एक्स्ट्रा 10% ऑफ के लिए, जो कि है SPA10। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ऐप डाउनलोड करो। अगर आपको लगता है तो ये ऑफर का बेनिफिट आपको दोबारा कभी नहीं मिलेगा। छह महीने का क्लास एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन मिलेगा बिल्कुल फ्री। अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा, इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस होंगी, लाइव टेस्ट सीरीज और क्विजेस होंगी, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेस और पीडीएफ है। तो ये बहुत सारी फैसिलिटी है, तो आप चेक कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, SPA10 मेरा कोड है, यूज करोगे टेन परसेंट एक्स्ट्रा ऑफ मिलेगा, प्लस छह महीने का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। तो ये दो दिन का ऑफर है क्लास 25, 26, 27, यानी कि 25 से 27, ये तीन दिन के अंदर आप इसको ले सकते हो। ओके, तो चेक जरूर कर लेना।
अब ये है टॉपिक फंक्शन ऑफ सेबी, ये है जो पेपर में 100% आएगा। तो सर क्या इतना याद कर लें? बिल्कुल कर लेना, बट बाकी सारी चीजें पढ़ के चले जाना एक बार को। अगर 1% अगर ऐसा कुछ होता है, वैसे तो हर साल आता है, इस साल भी आएगा, तो पूरा का पूरा आप लर्न कर लेना। चलो तो मैं तुम्हें याद कराता हूँ। सेबी के तीन फंक्शन होते हैं, <clears throat> सेबी के तीन फंक्शन होते हैं। सबसे पहला है प्रोटेक्टिव, दूसरा जो है वो है डेवलपमेंट, और तीसरा जो है वो है रेगुलेटरी। तीन तरह के फंक्शन है सेबी के, ध्यान रखना। सबसे पहला जो फंक्शन है सेबी का वो है क्लास आपका सबसे पहला फंक्शन प्रोटेक्टिव फंक्शन, प्रोटेक्टिव। दूसरा जो फंक्शन है वो है डेवलपमेंट फंक्शन, और जो तीसरा फंक्शन है वो है रेगुलेटरी फंक्शन। यानी कि तीन तरह के फंक्शन पढ़ना है। प्रोटेक्टिव मतलब क्या है कि हमें प्रोटेक्ट करना है इंटरेस्ट, किसका इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना है क्लास? इन्वेस्टर का। डेवलपमेंट मतलब हमें स्टॉक मार्केट को डेवलप करना है। और तीसरा है क्लास रेगुलेटरी, यानी कि कंट्रोल रखना है, रेगुलेट करना है, नियंत्रण करना है ताकि कुछ गलत काम ना हो। तो तुमको तीनों में से कोई भी पूछ सकता है या तीनों में से कुछ कुछ पॉइंट्स पूछ ले, बट आप ध्यान रखना कि या तो आपको प्रोटेक्टिव पूछेगा, या तो रेगुलेटरी पूछेगा, या डेवलपमेंट पूछेगा। तो आपको ये ध्यान रखना है। और अच्छा होगा कि आप अभी किसी इसी की इसी पॉइंट पे आप इसको लर्न कर लो क्लास किसी भी हालत में, और इसे कमेंट सेक्शन में लिख के दिखाओ कि आपको लर्न हो गया। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्रोटेक्टिव फंक्शन। तो सबसे पहले नाम से पता पड़ रहा है प्रोटेक्टिव मतलब प्रोटेक्ट करना। It prohibit the price rigging, making misleading statements and manipulation. ध्यान रखना, कई बार क्या होता है ना क्लास, कुछ ना कुछ मिसलीडिंग स्टेटमेंट दे दिया जाता है इन्वेस्टर्स को कि आपका प्राइस बढ़ेगा, डबल ट्रिपल होगा इतने टाइम में। उस मिसलीडिंग स्टेटमेंट्स को नहीं देना आपने। प्राइस रिगिंग का मतलब क्या है कि आप प्राइस को अपने मर्जी से कंट्रोल नहीं करोगे कि अपनी मर्जी से शेयर खरीद के प्राइस को बढ़ा दिया। <clears throat> मान लो मेरी दुकान है और मेरी मेरी दुकान के बाहर मैंने चार अपने आदमी खड़े कर दिए कि सामान खरीदो मुझसे, तो बाहर वालों क्या लगेगा, अरे वाह यार इसकी दुकान पे कितनी भीड़ लग रही है, पक्का अच्छा बेचता होगा तभी तो इतनी भीड़ लग रही है, अरे इतनी भीड़ लग रही है कहाँ लग रही है, चलो चलो आओ देखने चलते हैं। तो वो हमसे चीज़ें खरीद रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं गलत है ना, ये तो मैनिपुलेशन है, फ्रॉड है। तो इस टाइप की एक्टिविटी तो नहीं हो रही, इसको चेक करने काम किसका है क्लास? सेबी का। तो सेबी के <clears throat> प्रोडक्टिव प्रोडक्टिव फंक्शन के अंदर पहला आता है कि सेबी प्रोहिबिट्स करता है क्या, प्राइस रिगिंग और मेकिंग मिसलीडिंग स्टेटमेंट। बी जो पॉइंट क्या है वो इट प्रोहिबिट इनसाइडर ट्रेडिंग. जो सेबी है वो प्रोहिबिट करता है, मना ही करता है क्लास किस चीज के लिए, इनसाइडर ट्रेडिंग। कंपनी के अंदर के जो लोग होते हैं ना, उन्हें कंपनी की पॉलिसी का पता रहता है। एग्जाम्पल, अगर मैं किसी कंपनी में काम कर रहा हूं और मेरी कंपनी बोनस देने वाली है शेयर होल्डर को, तो मुझे पता है कि मेरी कंपनी बोनस इशू करने वाली है, तो मैं अपने रिश्तेदारों से बोलूंगा कि यार तुम सब शेयर खरीद लो क्योंकि कंपनी दो दिन बाद बोनस देगी तो तुमको फायदा हो जाएगा। तो इस चक्कर में क्लास क्या होता है कि वो शेयर खरीद लेते हैं और उनको एक्स्ट्रा फ्री शेयर मिल जाते हैं। तो इस तरीके की चीज जो इनसाइडर ट्रेडिंग कंपनी के अंदर के लोगों को जो पता रहता है, तो वो कहीं ना कहीं क्लास इस चीज का मिस यूज कर सकते हैं अपने फायदे के लिए, तो वो भी उनको क्या है मना किया जाता है। एग्जाम्पल देता हूं आपको, नोटबंदी।
अब उनको पता है कि नोटबंदी होने वाली है, तो अंदर के लोगों को पता होगा, कुछ लोगों को कि नोटबंदी होने वाली, नोट बंद होने वाला है, पुराने नोट, तो वो इस चीज़ का मिसयूज कर सकते हैं ना अपने फायदे के लिए, अपने पैसे को ब्लैक मनी को वाइट कर सकते हैं ना उस, उस टाइम पे, उससे पहले। तो इसीलिए क्लास इस चीज़ को रोका जाता है जो इनसाइडर ट्रेडिंग है। मैं आपको एग्जांपल दूँ, शेयर मार्केट में भी कंपनी के जो कुछ एम्प्लॉयज़ होते हैं, डायरेक्टर होते हैं, टॉप लेवल के मैनेजर्स, उनको कंपनी का पता होता है कब कंपनी बोनस देगी, ये सारी चीज़ें, तो वो उसको अपने फायदे के लिए यूज़ नहीं कर सकते। तीसरा, SEBI undertake the step educate investors. SEBI का ध्यान रहता है कि एजुकेट किया जाए इन्वेस्टर्स को। टीवी में एक ऐड आता है म्यूचुअल फंड का, उसके बाद एक लाइन बोली जाती है कि मार्केट जोखिम पर आधारित है, सारे दस्तावेज को ध्यान से पढ़ें। तो लोगों को एजुकेट किया जाता है कि यार किसी की मुंह बोली बातों में मत आओ, डॉक्यूमेंट्स को पढ़ो। कोई बोलेगा आपका पैसा डबल ट्रिपल हो जाएगा, इतना रिटर्न मिलेगा मार्केट में, तो यार ये सब गलत है, क्योंकि सेबी कहता है कि भैया मार्केट पे आधारित है, मार्केट कब ऊपर जाएगा कब नीचे, अभी नीचे जा रहा है क्लास, बहुत बुरी तरह इन्वेस्टर्स का प्राइस डाउन हो रहा है, लोग बर्बाद हो रहे हैं, ऊपर जाएगा तो फायदा होगा लोगों को, ये मार्केट पे डिपेंड करेगा, यहाँ पे किसी का कंट्रोल नहीं है। So that they can choose the most profitable security, <clears throat> ताकि आप अपने हिसाब से जो, अच्छा सिक्योरिटीज का मतलब क्या होता है पूरे के पूरे चैप्टर में, सिक्योरिटी का मतलब होता है शेयर्स, डिबेंचर्स एंड बॉन्ड। तो जो सही शेयर बॉन्ड डिबेंचर्स है आप उस हिसाब से खरीदो। तो सेबी का ये काम आपने ध्यान रखना है, प्रोहिबिट करता है प्राइस रिगिंग को, मिसलीडिंग स्टेटमेंट को देने से रोकता है, मैनिपुलेशन को रोकता है, इनसाइडर ट्रेडिंग को रोकता है, पेनल्टी लगाता है उसके लिए, और क्लास लोगों को एजुकेट भी करता है। टीवी पे जो एड्स आते हैं उससे लोगों को एजुकेट किया जाता है, उनको नॉलेज दी जाती है स्टॉक मार्केट में किस तरीके से इन्वेस्ट करना और क्या क्या गलतियां नहीं करनी। नेक्स्ट है SEBI promote fair practices. SEBI fair practices को प्रमोट करेगा और कोड ऑफ कंडक्ट डेवलप करेगा सिक्योरिटी मार्केट में, यानी कौन किस तरीके से काम करेगा, क्या बिहेवियर रहेगा, उस चीज को डेवलप करेगा सेबी। और SEBI has issued guidelines to protect the interest of debenture holder. Even जो डिबेंचर होल्डर्स है ना, उनके इंटरेस्ट को भी प्रोटेक्ट करने की बात सेबी करता है। जो शेयर होल्डर है सिर्फ उन पे ध्यान नहीं देता, डिबेंचर होल्डर्स पे भी ध्यान देता है कि उनके साथ भी कोई फ्रॉड ना हो, डिबेंचर होल्डर को टाइम पे ब्याज मिले, उनका पैसा उनको लौटा दिया जाए। ये सारी चीजों पे ध्यान रखना भी security exchange board of India काम है, और हम ये डिबेंचर्स चैप्टर में भी थोड़ा बहुत देखेंगे। सेकंड है डेवलपमेंट फंक्शन। देखो, एक तो प्रोटेक्शन देना है, इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है शेयर होल्डर डिबेंचर होल्डर का। <clears throat> दूसरा है डेवलपमेंट, खुद को भी तरक्की पे लाना है, चीजें बेटर बनानी है, डेवलप करना है, राइट। <clears throat> जैसे अगर हम बात करें पुराना सेबी जो था उसमें बहुत सारी चीज़ें कमियां थी, बहुत सारे अच्छे सिस्टम नहीं थे, बट अब धीरे धीरे डेवलप हो रहा है। जिस तरह से इंडिया के रेलवे स्टेशन, प्लेटफॉर्म्स और ट्रेन्स धीरे धीरे डेवलप हो रही है ना, चीज़ें अच्छी हो रही हैं, पहले से फैसिलिटी अच्छी मिल रही है, उसी तरीके से स्टॉक एक्सचेंज को डेवलप करने का काम भी किसका है, सेबी का है। तो SEBI promote training of intermediaries, जो इंटरमीडियरीज है, जो ब्रोकर है ना, उनकी ट्रेनिंग देता है कि आपको किस तरीके से काम करना है, किस तरीके से शेयर्स का लेन देन करना है, इन्वेस्टर से किस तरीके से डील करना है, क्या नहीं करना है, ये सारी बातें सेबी क्लास क्या करता है, एक तरीके से बता देता है।
नेक्स्ट है, मतलब ट्रेनिंग कराता है ब्रोकर्स की। सेबी परमिटेड कल क्लास इंटरनेट ट्रेडिंग है, इंटरेस्ट नहीं है बेटा, गलत लिखा है, internet trading through registered stock broker. तो सेबी जो है वो प्रमोट करता है इंटरनेट ट्रेडिंग, यानी कि सेबी जो है वो इतना डेवलप कर रहा है पूरा स्टॉक मार्केट को कि आप ऑनलाइन शेयर्स को खरीद बेच सकते हो। SEBI has made underwriting optional, यानी कि आप अंडरराइटर को जरूरी नहीं है कि आप अंडरराइटर की सर्विस लो। अगर आपकी कंपनी का नाम अच्छा है, रेपुटेशन अच्छा है, आप अपनी कंपनी के शेयर्स को खुद बेच सकते हो, तो अंडरराइटर ऑप्शनल है। आप अंडरराइटर जो है क्लास आपका ऑप्शनल है, जरूरी नहीं कि आप अंडरराइटर्स को मतलब कि शेयर इशू करो। अंडरराइट जरूरी नहीं कि आप अंडरराइटर लो, भैया मेरे शेयर मैं खुद बेच सकता हूं, तो क्यों मैं किसी ब्रोकर का सहारा लूं, क्यों उसको कमीशन दूं, है ना। To reduce the cost of issue, तो हमारा इशू का कॉस्ट कम हो जाए तो अंडरराइटर ऑप्शनल है। अंडरराइटर कौन होता है, मैं अकाउंट्स में बता चुका हूं, जो हमारी कंपनी के शेयर्स को बिकवाता है। तो अगर हम खुद बेच सकते हैं तो हम इसका सहारा नहीं लेंगे। Conducting research, sorry conducting research, research conduct करता है, इंफॉर्मेशन देता है क्लास मार्केट की, जो भी मार्केट में इंफॉर्मेशन चल रही है वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन देता है, रिसर्च करता है, ताकि क्लास हर एक इंसान को प्रॉपर इंफॉर्मेशन मिले और वो वाइज डिसीजन अपने हिसाब से ले सके। ये है सेबी के डेवलपमेंट फंक्शन, मतलब प्रोटेक्शन भी देता है लोगों को, खुद को डेवलप भी कर रहा है, चीज़ों को और बेटर तरीके से कर, कर, कर रहा है, आप, आप और स्मूथ तरीके से। बैंक्स हैं, बैंक्स कितना डेवलप कर रहे हैं आजकल, घर बैठे बैठे बैंकिंग हो सकता है, घर बैठे बैठे आप चीज़ों को काम कर सकते हो, घर बैठे बैठे अकाउंट्स भी खुलवा सकते हो, अपना अकाउंट खाता खुलवा सकते हो, बंद करा सकते हो घर बैठे बैठे। तो ये सेबी भी कहीं ना कहीं इस तरीके से अपने अपने फंक्शंस को डेवलप कर रहा है, डेवलपमेंट फंक्शन। नेक्स्ट है कंट्रोल करना, रेगुलेट करना। <clears throat> तो these function perform by SEBI to regulate the stock exchange. Stock exchange को रेगुलेट, नियंत्रण में रखना कि कहीं कुछ बात बिगड़ ना जाए। सेबी हैज फ्रेम रूल्स, तो सेबी रूल बनाता है, रेगुलेट। तो क्वेश्चन आपको इंडायरेक्टली पूछ सकता है, तीन फंक्शन दे देगा, बोलेगा पहचानो कौन सा रेगुलेटरी है, कौन सा डेवलपमेंट है, है ना, और कौन सा प्रोडक्टिव फंक्शन आपको पहचानना है। तो ध्यान रखना, जहां भी रूल रेगुलेशन की बात आए, कोड ऑफ कंडक्ट की बात आए, और ब्रोकर की, सब ब्रोकर की, अंडरराइटर्स की, तो समझ जाना वो कौन सा है क्लास, रेगुलेटरी फंक्शन। तो सेबी पूरे स्टॉक एक्सचेंज में कैसे बिहेवियर करना है, इन सब के लिए कोड ऑफ कंडक्ट बनाता है, ब्रोकर्स के लिए, सब ब्रोकर्स के लिए। ट्रेनिंग की बात आएगी तो वो development. SEBI registered and regulate the working of stock broker and sub broker. Stock brokers जो होते हैं, जो लेन देन का काम करते हैं, म्यूचुअल फंड कंपनीज जो हैं, और जो सब ब्रोकर है, ब्रोकर ना एक इंसान भी हो सकता है, ब्रोकर एक ऑर्गेनाइजेशन भी हो सकता है, पार्टनरशिप फर्म भी हो सकता है, कंपनी भी हो सकता है ब्रोकर। <clears throat> तो ब्रोकरेज कंपनी पूरी होती है, तो उनके अंडर में भी कुछ ब्रोकर रहते हैं, तो उनकी भी ट्रेनिंग, मतलब अगर मैं ब्रोकर हूं तो मेरी ट्रेनिंग, मेरे नीचे भी कोई ब्रोकर है उसकी भी ट्रेनिंग, ये सारी चीजें डिसाइड करने का काम किसका है, सेबी का। और ये कौन से फंक्शन में आता है, रेगुलेटरी फंक्शन के अंदर। SEBI registered and regulate working of mutual fund companies, तो जो म्यूचुअल फंड है उसको भी रेगुलेट करता है सेबी। अगर एक कंपनी दूसरी कंपनी को खरीद रहा है तो कहीं ना कहीं एक कंपनी के शेयर होल्डर्स दूसरी कंपनी के शेयर होल्डर्स में कुछ ना कुछ चेंज आ रहा है।
अगर रिलायंस किसी को खरीद रहा है, किसी कंपनी को, तो उसके शेयर होल्डर्स, इसके शेयर होल्डर में कहीं ना कहीं चेंजेस आएंगे, उनको शेयर दिए जाएंगे अपनी कंपनी के, तो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं क्लास लोग झोल कर सकते हैं। इसीलिए सेबी क्लास जब टेक ओवर ऑफ कंपनी होती है तो भी सेबी से परमिशन लेनी पड़ती है, और सेबी इंक्वायरी बिठाता है, ऑडिट बिठाता है स्टॉक एक्सचेंज का। स्टॉक एक्सचेंज का भी ऑडिट होता है, हर चीज चेक की जाती है क्लास, जिसे करने काम किसका है, security exchange board of India यानी कि सेबी का। तो ये सारे फंक्शन जो है वो है रेगुलेटरी फंक्शन। तो बेटा आप ध्यान रखना क्लास, सेबी के जो फंक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो प्रोटेक्टिव फंक्शन हो, चाहे वो डेवलपमेंट फंक्शन हो, चाहे वो रेगुलेटरी फंक्शन हो। तो इसको आराम से पढ़ लेना क्लास, और इसके साथ इसे लर्न कर लेना क्लास अपने हिसाब से उन लैंग्वेज में लिख लिख के आप तीन तीन पॉइंट अगर सबके लर्न कर लेते हो तो भी क्लास ठीक है, आराम से आपका क्लियर हो जाएगा। आई होप हम लोगों ने क्लास यहाँ पे ये चैप्टर खत्म कर दिया। अगली दो क्लासेस के अंदर कंज्यूमर प्रोटेक्शन भी खत्म कर देंगे और हमारा पूरा सिलेबस बीएसटी का Term 2 का यहाँ खत्म हो जाएगा। अब आपने कितनी प्रिपरेशन करी है, आपने कितनी पढ़ाई करी है क्लास, ये आपको बेहतर तरीके से पता होगा। अगर अभी भी नहीं शुरू किया तो PLAYLIST है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर जाओ, कमेंट में पिन कर दूंगा, पूरा का पूरा बीएसटी का syllabus A to Z available है, जीरो टू एंड, कहीं कुछ भी जाने की जरूरत नहीं है। बैठो आराम से डे बाय डे, दस दिन टाइम लो, दस दिन के अंदर पूरा सिलेबस खत्म करो। टेक केयर, बाय बाय, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। बताना जरूर कि कैसी लगी ये वीडियो, अच्छी लगी तो कमेंट करके बताना मुझे। चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि आगे प्रैक्टिस पेपर, केस स्टडी, बहुत सारी चीज़ें हम करेंगे धीरे धीरे, जो कि आपके बहुत अच्छा आपको इंप्रूवमेंट लगेगा और बीएसटी में पूरे नंबर आएंगे। बट पहले आप चैप्टर फिनिश कर लो, उसके बाद हम बाकी चीज़ें करेंगे। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को प्लीज़ अपने सारे क्लासमेट दोस्तों में शेयर जरूर कर देना। क्लास ये क्लास ट्वेल्थ का चैनल है, आप लोगों का चैनल है। Okay bye.